हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में शिक्षण अभिवृद्धि में शिक्षण के भावनात्मक तत्व से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उसका अध्ययन करेंगे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से पाठ्य चर्चा संशोधन के मुख्य उद्देश्य हैं। चर्चा संशोधन के मुख्य उद्देश्य हैं वह हैं संस्था की दूरदृष्टि, विजय और मिशन के रूप में बेहतर रूप से समन्वय बनाना, तो यह सत्य है। फिर है अधिगम को परिणाम आधारित बनाना, यह भी सत्य है। कार्यक्रम के परिणामों की तुलना में स्तर प्राप्ति को सुधार में अधिक प्रभावी बनाना, यह भी सही है। प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए छात्रों की क्षमता को विकसित करना, यह गलत है। उसके बाद है सभी हितधारकों को अपेक्षाओं की पूर्ति करना, यह भी सही है। इस आधार पर हमारा ए, बी, सी और ई सही है, तो यह बी ऑप्शन में है। यह प्रश्न 2022 में पूछा गया था। फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वे कारक कौन से हैं जो अधिगम को प्रभावित करते हैं? अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक हैं मानसिक स्वास्थ्य, यह है ध्यान है, उसके बाद है लिंग, यह नहीं है, तत्परता है और थकान है। इस आधार पर हमारा करेक्ट आंसर है वह बी होगा। जो सीखने को प्रभावित करते हैं वह कारक में है मानसिक स्वास्थ्य, ध्यान, तत्परता और थकान। अगला प्रश्न है, शिक्षक एक वृत्ति प्रोफेशन के रूप में शिक्षण का आनंद ले सकता है जब वह विद्यार्थी के समान विद्यार्थी के समान प्राप्त करना चाहता है, तो यह ये हमारा यहाँ सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कौशल को मृदु कौशल कहा जाता है? निर्णय इसको कहा जाता है। उसके बाद है विपणन, सॉफ्ट स्किल नहीं कहा जाता। फिर है संचार, इसको कहा जाता है। उसके बाद है मतभेद समाधान, इसे भी कहा जाता है। फिर है नेतृत्व, इसको भी कहा जाता है। इस आधार पर हमारा सी आंसर है वह सही हो जाएगा। सॉफ्ट स्किल्स जिन्हें पावर स्किलिंग्स, कॉमन स्किलिंग्स या कोर स्किलिंग्स के रूप में भी जाना जाता है। सॉफ्ट स्किल्स का मुख्य उदाहरण है समस्या का समाधान करना, संचार, नेतृत्व, मतभेद समाधान, निर्णय, टीम वर्क, डिजिटल साक्षरता।
अगला प्रश्न है, आध्यात्मिक गतिविधियों को अर्थपूर्ण और उपयोगी मानने और उसमें लाभ प्राप्त करने की प्रवृत्ति को क्या कहा जाता है? तो इसे सीखने की अभिप्रेरणा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, तकनीकी वैज्ञानिक निर्देश के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्य चर्चा विकास निर्देश में आता है? तो यह डाबा का निर्देश में आता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस साधन के अध्यापक अपने छात्र से अच्छा संबंध स्थापित करता है? तो छात्र हैं वह छात्रों की मदद करने की इच्छा में एक मार्गदर्शक सुगमकर्ता की भूमिका निभाकर अध्यापक अपने छात्रों को अच्छा संबंध स्थापित कर सकता है। यह तीसरा हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कक्षा में शिक्षण की वाणी के स्वघात को कहा जाता है। तो कक्षा में शिक्षण के वाणी के स्वघात को परभाषित कहा जाता है। प्रत्येक प्रश्न के नीचे में हमने डिटेल दिए हैं, आप इसे डिटेल को पढ़ सकते हो। साथ ही इसका यदि पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर इसका पीडीएफ है, वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अगला प्रश्न है, किसी भी शिक्षक के लिए सुनना महत्वपूर्ण है ताकि वह अधिगम को पूरा कर सकते। ये हम इसका करेक्ट आंसर होगा। यह 2019 में पूछा गया था। अगला प्रश्न है, जब कम संसाधनों का प्रयोग कर और शिक्षक के प्रयास तथा स्व अधिगम पर जोर देकर विद्यार्थी के अधिगम परिणाम सुनिश्चित किए जाते हैं तो इससे निम्नलिखित में से कौन से शिक्षण के बारे में सर्वाधिक उपयुक्त ढंग से वर्णन करता है? तो यह शिक्षक के प्रभावी शिक्षक प्रभावी हैं इसका वर्णन करता है। फिर है अगला प्रश्न, अभिकथन और कारण का गुणवत्तापूर्ण प्रश्न गहन अधिगम को बढ़ावा देता है। कारण है पूछे गए प्रश्नों को गुणवत्ता पाठ के बारे में शिक्षण की सफलता का स्तर को निर्धारित करता है। यह दोनों अभिकथन है और कारण है, यह दोनों सही है पर इन दोनों का यह व्याख्या नहीं करता है। इस आधार पर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर है शिक्षा की सहायक प्रणाली से जितने भी प्रश्न आए हैं उसका अब हम अध्ययन करेंगे। पाठ्य चर्चा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन कौन से सही, पाठ्य चर्चा के संबंध में कौन सही है इसको देखना है। पाठ्य चर्चा को नियमित रूप से संशोधन किया जाना चाहिए, यह सही है।
पाठ्य चर्चा में केवल सौद्योगिक संकल्पना ही होनी चाहिए, यह गलत है। तीसरा है पाठ्य चर्चा को देश की संवैधानिक अनिवार्यताओं से निर्मित किया जाना चाहिए, यह भी सही है। पाठ्य चर्चा को उद्योग व समाज की आवश्यकताओं के अनुसार बनाइए, यह भी सही है। पाठ्य चर्चा शिक्षक केंद्रित होना चाहिए, यह गलत है। इस आधार पर ए, सी और डी हमारा करेक्ट आंसर होगा, यह सी ऑप्शन में है। फिर अगला प्रश्न है कथन कैनवास एक अधिगम प्रबंध प्रणाली है जो ऑनलाइन शिक्षण एवं अधिगम में सहायता प्रदान करता है। कैनवास एक धन शुल्क एल एम एस है। तो यह कथन वन है वह सही है, पर कथन दो है वह गलत है। जिज्ञासा रणनीति निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो जिज्ञासा रणनीति है वह सरकारी अधिगम का निर्धारण है। यह प्रश्न 2023 में पूछा गया था। तो जिज्ञासा रणनीति एक सरकारी शिक्षण शैली का पाठ्यक्रम सामग्री स्थल तरीका है। जिज्ञासा प्रक्रिया समूह के प्रत्येक सदस्य को अकादमिक गतिविधि में खेलने के लिए एक आवश्यक भूमिका देकर सुनने, संलग्न करने, अनुभूति को प्रोत्साहित करती हैं। समूह के सदस्यों को एक समान लक्ष्य को पूरा करने के लिए एक टीम के रूप में एक साथ काम करना होता है। प्रत्येक व्यक्ति अन्य सभी पर निर्भर रहता है। कोई भी छात्र पूरी तरह से सफल नहीं हो सकता जब तक फिर वह कोई एक टीम के रूप में एक साथ अच्छी तरह से काम न करे। यह डिजाइन द्वारा सहयोग कक्षा के सभी छात्रों के मध्य अंतःक्रिया सुविधा प्रदान करता है, जिसे अपने लक्ष्य को पूरा होने में एक दूसरे का योगदान कर सकते हैं। यह किसमें होता है? सरकारी अधिनियम में। अगला प्रश्न है, स्कैफोल्डिंग के उदाहरण निम्नलिखित में से कौन से हैं? ए, किसी समस्या का समाधान करे संकेत सूत्र को प्रदान करना, यह सही है। बी, हम विद्यार्थी को अपने आप में समस्या का हल करने देना, यह गलत है। विद्यार्थी को किसी समस्या के सभी उत्तर एवं समाधान प्रदान करना गलत है। विद्यार्थी के चिंतन को निर्देशित करने के लिए सूचक प्रश्न पूछना, यह भी सही है। इस आधार पर हमारा ए ए है और डी प्रश्न है वह सही हो जाएगा।
फिर अगला प्रश्न है, सहायक सामग्री को प्रभावित को प्रभावित करने वाले कारक निम्नलिखित में से कौन है? स्पष्टता और व्याख्याता, यह सही है। सामग्री की मात्रा, यह गलत है। फिर है अधिगमकर्ता की आयु एवं स्तर के लिए आयुक्तता, यह भी सही है। अधिगम उद्देश्य के लिए प्रसंग सही है। इस आधार पर ए, सी और डी हमारा सही होगा, तो यह बी ऑप्शन में है। अगला प्रश्न है, शिक्षण के अवधि में प्रयुक्त होने वाले विषय वस्तु प्रकार के सापेक्ष प्रक्रिया वाले प्रश्नों को सूचित करने वाले प्रश्नों के निम्नलिखित प्रश्न सूची की पहचान कीजिए। ए है अवसरी प्रश्न, सही है। सी तथ्य की आधारित प्रश्न, यह गलत है। फिर सी है प्रसंग आधारित प्रश्न, यह सही है। निम्न स्तरीय प्रश्न, यह गलत है। फिर है उच्च स्तरीय प्रश्न, यह सही है। ए, सी और ई, ए, सी और ई है, ए ऑप्शन में है, इस आधार पर यह सत्य हो जाएगा। शिक्षण के सहायक सामग्री में पठन, श्रवण और उच्चारण जैसे कौशल में अभिवृद्धि होती है, तो यह श्रव्य भाविक शिक्षण की है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे एक अतुल्यकालिक सहायक शिक्षण सामग्री के रूप में उपयुक्त किया जाता है? इसको नहीं किया जाता है। बी है ब्लॉग किया जाता है, फेसबुक पोस्ट किया जाता है, ऑनलाइन चैट नहीं किया जाता, ईमेल नहीं किया जाता, गूगल हैंगआउट इसको नहीं किया जाता है, ईमेल को किया जाता है। तो तीन, दो और पाँच हमारा करेक्ट आंसर होगा, बी है वह करेक्ट आंसर होगा। अब हम शिक्षण के संस्थागत सुविधा से जितने भी प्रश्न आए हैं उसको अध्ययन करेंगे। एक कक्षा के माध्यम से व्यापक प्रयुक्त क्षेत्र को छोड़कर इर्द गिर्द क्षेत्र में रुचि क्षेत्र को रखना अभिविष्ट नहीं है। अध्ययन के इलाके के निकट पुस्तक निधान को क्रीड़ा मेज के निकट क्रीड़ा उपकरणों को अवशिष्ट नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ए सही है लेकिन आर है वह गलत है। अगला प्रश्न है, फील्ड क्लासरूम पलटी कक्षा वातावरण निम्नलिखित में से किसे बढ़ावा देता है? तो यह नगण्य अधिगम संस्कृति को बढ़ावा देता है। निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग ऑनलाइन बुलेटिन बोर्ड बनाने के लिए किया जाता है, जहां पर चित्र, पाठ, स्टेट वीडियो आदि के रूप में सूचना प्रदर्शित किया जाता है? तो यह पैडलेट का उपयोग इसमें किया जाता है। शिक्षा अनुदेशन सर्वाधिक उपयुक्त होता है जब यह शिक्षण।
बुनियादी कौशल में शिक्षण करता है। तो तो यहाँ ए है वह हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे कृत्रिम परिवेश की रचना करने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है जिसके भीतर संगत सूचना और आंकड़ों की उत्पत्ति किया जा सके? तो इसको अमृता अनुरूपता अनुपा उपा तो इसको अनुरूपता उपागम कहा जाता है। अनुरूपता उपागम कृत्रिम परिवेश की रचना करने वाली प्रक्रिया है जिसके भीतर संगत सूचना और आंकड़ों की उत्पत्ति की जाती है। यह नियंत्रण परिस्थिति में एक प्रणाली उसके उप प्रणाली गतिशील व्यवहार अवलोकन की अनुमति देता है। इस उपागम में एक कृत्रिम वातावरण का यह निर्माण करता है। फिर अगला प्रश्न है, कक्षगत अंतक्रियाएं मुख्यतः किसके द्वारा प्रभावित होते हैं? तो कक्षगत अंतक्रिया है वह छात्र प्रतिबद्धता के द्वारा प्रभावित होती हैं। अब हम शिक्षण अभिवृद्धि में शैक्षिक वातावरण से एवं संस्थाएं से जितने भी प्रश्न आए हैं उसका अध्ययन करेंगे। विद्यार्थी केंद्रित शिक्षण वातावरण में शिक्षण यह मानते हैं कि सभी शिक्षार्थी विशिष्ट हैं, इसलिए विशिष्ट शैली का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से सजा कक्षा वातावरण के तत्व हैं? प्रेषक वातावरण का निर्माण करना यह सही है। व्यक्ति प्रयासों को शामिल करना यह गलत है। सहयोग टीम कार्य यह भी सही है। कक्षा के भीतर विनियम अधिगम यह गलत है। फिर है निग्राता पूर्ण श्रवण यह भी सही है। ए सी और ई, ए सी और ई यह करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कक्षा में आने से चर्चा शिक्षण व्याख्या के वीडियो देखते और सुनते यह किसका उदाहरण है? तो यह है पलटी कक्षा फ्लिप्ड क्लासरूम का उदाहरण है। अधिगम प्रबंध प्रणाली एसएमएस के उदाहरण से निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो यह है स्कूलाजी, स्कूलाजी, एड, एडमोडो, उसके बाद है कैशवास, फिर है बुक क्रीडर, यह गलत है। फिर लर्न कैश, इस आधार पर सी है वह करेक्ट आंसर होगा। आज के लिए बस इतना ही। और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।